Hello students, today I am going to start 12th class physics, 3rd chapter, Current Electricity Students, आज इस वीडियो में basically हम discuss करने वाले हैं किर्चाब बोल्टेज ला और किर्चाब बोल्टेज ला पे बहुत अच्छे अची प्राउलम्स लोगे जिसके थुरू आपका concept बहुत अच्छा हो जाए तो आपको मैं बोलूँगा कि इस वीडियो को आप one sort में देखें और आप जैसे से वीडियो को आगे देखती जाएंगे देखेंगे कि आप variety of questions आपको मिलती जाएंगे और आपका concept भी अच्छा सा build-up होगा ओके students तो पहले समझेंगे क्या होता है किरचाफ voltage ला तो किरचाफ voltage ला बहुत simple है किरचाफ voltage ला को आप कैसे define करते हूँ देखें इसको पहले generally आप कैसे बोलते हूँ इसको आप loop rule भी बोलते हूँ इसको आप mess rule भी बोलते हूँ ठीक है और आप shortcut में इसको केवल भी बोलते हूँ क्या बोलते हूँ क्या होता है किरचाफ voltage ला देखें इन simple भी इसको डिफाइन कर सकते हूँ इन अ ख्लोज लूप यह इंपोर्टें ट्रम है इन आ ख्लोज ट्रूप और अल्टिकल शर्केट अल्टिकल सर्केट अल्टिकल अल्टिकल सर्केट ट्लेयर हो गया ? the algebraic sum of the algebraic sum of changes of potential is 0 सिर्फ आपको ये पढ़ना है क्या करना है जो भी changes of potentials हैं उनका algebraic sum लेना है algebraic sum of changes of potential कहां होना है in a closed loop or mess of analytical circuit is 0 सिर्फ ये statement है that is sigma delta v is equal to 0 और एक चीज़ दो बता दू कि ये केवल true है it is true for true for closed loop और क्या आपको करना है it is also applicable for open branch but open branch के लिए क्या करना है but for open branch जो sigma delta v होगा is not equal to 0 होगा ये आपको याद रखना है student कि अगर close loop होगा close loop के लिए ये तो applicable होगा it is for closed loop तो मैंने close loop के लिए दिया ये हो गया open branch open branch के लिए it is not equal to 0 already मैंने इसका वीडियो channel पर upload कर लिया है आप channel की playlist पर चेक करेंगे किर्चाब voltage law for open branch तो आपको अच्छे-ची problem मिल जाएंगी और पूरा concept मैंने उसमें clear किया हुआ है आज हम समझेंगे किर्चाब voltage law for a closed loop कैसे होता है पिसके लिए क्या करना है पहले आपको आपको समझना पड़ेगा sign conviction sign conviction क्या होगा सिर्फ मैं sign conviction में आपको कुछ सिखाने वाला नहीं हूँ वो चीज मैं बताऊंगा जिसके तुरू आप question को easy way misled solve कर पाओ क्या करना है मुझे मैं आपको सिर्फ दो वर्ड बताता हूँ देखी आप क्या करोगे close loop लोगे ठीक है close loop में आपके mess की direction decide करोगे close loop लेना है क्या करना है close loop लेना है ठीक है loop की direction decide करनी है loop की direction decide कर लीजी फिर देखें दो वर्ड क्या बढ़ेगा या घटेगा और कुछ मुझे आपको नहीं सिखाना close loop लेना है loop की direction decide करनी है आप uncle को choose करो या anti को मैं क्या बुलता हूँ uncle को choose करिए या anti को choose करिए uncle का मतलब clock wise anti का मतलब anti clockwise ठीक है मैं ऐसा लिए देता हूँ सिधे clockwise तो uncle की बात होगी चाहे anti की बात होगी आप ही decide करोगे loop की direction कैसी भी ले लो ठीक है एक circuit में दो loop हैं एक में anti clockwise एक में clockwise चलेगा दोनो clockwise तो भी चलेगा दोनो anti clockwise फिर भी चलेगा मतलब ऐसा कोई कंपल्सन नहीं है कि अगर किसी circuit में दो से ज्यादा loop बने तो दोनों की direction सेम हो ऐसा कोई कंपल्सन नहीं आप दोनों को सेम ले लो दोनों को डिफरेंट ले लो दोनो clockwise दोनों anti clockwise यह आप पे डिपेंड करेगा अच्छा है कि दोनों एक ही direction में लो चाहे anti clockwise चाहे clockwise कोई problem नहीं है इस जी वे में numerical solve होगा बढ़े का क्या मतलब student है बढ़े का मतलब होता है past two ठीक है और घटे का मतलब होता है negative देखें यह sign conviction सबका अपना-पना समझाने का वे है कोई कैसे समझाता है पर मैं आपको यह confirm कर देना चाहता हूँ यकिन मानिए जैसे जैसे आप वीडियो को देखते जाओगे एक ही sort में पुरा वीडियो देखोगे तो आपको किरचाब voltage last related कोई problem नहीं होगी यह आपको मैं fill करा दूँगा अब कैसा हुआ पास्ट्व जरा देखी बढ़ेगा का मतलब क्या हुआ अगर आप fill के पास्ट्व टर्मिनल से निकले ठीक है आप इधर जा रहे है ठीक है यह थी करेंट के डिरेक्शन और यह थी डिरेक्शन आप मेस यह था डीम यहां क्या हुआ यहां आपके पास माइनस है यह प्लस है अब आप जा रहे है इधर करेंट भी कहा जा रहे है करेंट इधर जा रहे है फिर दिखी यह रिजिस्टर है आपके पास इस रिजिस्टर में करेंट धर जा रहे है यह आर है करेंट आई है आप जाके इधर रहो, इधर जा रहो दूसरा मैंने क्या लिया, यह आपके पास रिजिस्टर है, आर करेंट किदर जा रही, करेंट दर जा रही आई, और आप किदर जा रहे हो आप जा रहे हो इधर, यह है DM यह है DM और यहाँ पर क्या है इसमें direction दिखाने के कोई जरुत नहीं है यहां भी मत दिखाईए दिखें आप क्या करना है मैंने क्या बोला आप से इतनी बात समझाई मैंने आपको loop की direction decide कर लिजे फिर बढ़ेगा या घटेगा देख लिजे कैसे ज़र देखे minus plus आप plus से निकल लोब की direction ये है loop की direction ये है loop की direction का मतलब अगर plus से निकले तो बढ़ेगा plus का मतलब बढ़ेगा cell कैसा होगा यहाँ पे जो cell होगा वो past you होगा इस जगे पे क्या होगा ज़र देखे यहाँ आप किधर जा रहे हो आप यहाँ जाने का direction ले लिजी आप जाने का direction ऐसे लिया मैंने ठीक है ये है DM loop की direction है ये loop की direction इधर जा रहे हो आप तो यहाँ पे क्या होगा जो cell होगा E वो कैसा होगा minus मतलब यहाँ negative वारा घटेगा past you वारा बढ़ेगा जड़ा देखिए यहाँ पे current ऐसे flow हो रही कैसे हो रही flow current ऐसे flow हो रही ऐसे flow होने का मतलब यहाँ plus होगा और यहाँ minus होगा यहाँ current है I यह क्या है I I वा R का multiply करोगे तो क्या आएगा I R आएगा अब I R past you होगा के negative होगा जड़ा देखिए current इधर जा रही है इधर जा रही तो यह plus होगा यह minus होगा यहाँ पे जो आएगा वो I R आएगा अब यह past होगा के negative होगा कौन बताएगा यह बताने वाला है जिधर से आप निकल ले हो अगर direction of miss direction of miss किदर है इधर है तो इसका मतलब यह क्या आने वाला है यह आएगा I R negative चाहे तो आप इस तरह से याद करिए या ऐसे देख लिजे कि current और direction of miss दोनों सेम है तो product of I R taken as negative दूसरा देखिए current इधर जा रही सॉरी दोनो यहाँ भी दोनो यहाँ दोनो opposite हो गए जब दोनो opposite होते हैं तब क्या होगा यहाँ पे plus था यहाँ पर minus था आप गए किधर आपको जाना था इस side देखिए यह वाले जो direction थी इसमें हटा दीजे यह direction इसके लिए थी और इसके लिए direction देखिए यह दोनों सेम होगए current की direction और direction आप मेस दोनों सेम थे इससे देखेंगे तो आई वा आर negative आएगा यह ऐसा समझ सकते हैं कि आप negative से निकल ले थे तो आपको आई आर negative लेना है यहाँ देखिए यहाँ क्या हुआ आप इधर जा रहे हो आप current डिरेक्शन इधर जा रहे हैं कि direction आप miss और direction आप current दोनों opposite हैं तो IR पास्टिव होगा यह आप ऐसा समझ लो जिस टर्मिनल से निकलो पास्टिव से निकलो गए तो पास्टिव होगा मतलब बढ़ेगा और negative से निकलो गए मतलब घटेगा घटेगा मतलब negative होगा क्या IR negative होगा इतनी बाद सिर्फ आपको समझनी अब मैं आपको numerical कराता हूँ और जिस से आपका ये concept strong होगा सिर्फ आपको ये पढ़ना है uncle anti का मतलब होगया anti clockwise anti मतलब anti clockwise uncle मतलब clockwise बढ़ेगा मतलब अगर प्लस टर निकल लो तो पास्टियू लेना है negative होगा तो घटेगा मैं आपको अब questions कराता हूँ और आपको student ये तो मालूम ही है कि रचाब voltage law किस conservation quantity को follow करता है किस conservation law को follow करता है it is follow the law of conservation of energy ये मैंने आपको अलेडी explain किया हुआ है कैसे explain होता है वो मैंने potential difference की definition से आपको explain किया था अब हम बात करते है student numerical की देखिए numerical मैं बहुत easy लेता हूँ और आपको इस दो तरीके से बताता हूँ मतलब ऐसा नहीं कि आपको अगर किस चाब voltage ला नहीं आदा तो numerical solve नहीं होगा हो जाएगा definitely हो जाएगा देखिए जैसे first question लेता हूँ मैं यह आपके पास है मैंने यहाँ पे एक cell लगा दिया और यह हो गया 38 ohm यह हो गया 200 volt और मैंने यहाँ पे apply कर दिया 10 volt और इसको मैंने इससे current कर दिया ठीक है आप जड़ा देखिए अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ find the current find the value of current find the value of current value of current in the circuit बहुत simple question हो गया तो लेकिन पहले आप क्या करो current decide कर दो current decide करने के बाद फिर आप यह देखो loop की direction क्या लेनी मुझे तो loop की direction में चलना होगा अगर plus निकलेंगे तो plus होगा minus निकलेंगे तो minus होगा देखिए यहाँ पे आप पहले देखेंगे कि यह effective cell है कि यह effective cell है तो आप देख पा रहे हो 200 का cell effective है यह कम effective है तिसका मतलब current मुझे कहां से सो करनी पड़ेगी current निकालनी पड़ेगी इससे current मैंने निकाल दी आई यह current इधर गई यह current इधर गई यह प्लस था यह minus था यह plus है यह minus है ठीक है वापस इसमें आ गए ऐसा आप ज़रा देखिए अब मुझे लेना है लूप अब लूप कैसा लेना यह आपको decide करना है आप चाहिए clockwise लूप चाहिए anti clockwise लूप ज़रा देखिए मैं ले रहा हूं ऐसा कैसा है यह मैंने लिया clockwise अंकल को लिया मैंने अंकल मतलब clockwise यह थुआ अच्छा आप ज़रा देखिए आप किरचाप voltage लाप लाई करें किरचाप voltage ला क्या बोलता है इसको naming कर दीजे ABCD पहले क्या बोला मैंने close loop लेना है एना close loop लिखोगे एना close loop क्या होगा जहां से सुरू करोगे वहीं paint करना है ABCDA हो गया आप क्या करना है start करिए किसी point से यहां से जुरू करिए यहां कुछ नहीं है यहां minus कितना minus का 10 मानस का 10 आगे पहुचे यहां आए देखे करेंट यहां क्या जा रहे यहां आई है यहां भी आई जाएगी ध्यान रखना है जितनी करेंट पास्ट्यू टर्मिनल से निकलेगी उतनी नेगेटिव टर्मिनल से इंट्री होगी क्लियर हो गया अच्छा यहां आई वा आर मल्टिम्लाइ करिए आई वा आर कैसे हो रा जहें धिर्यां होती है इसका मतलब ये पास्ट्यू होगा और ये नेगेटिव होगा अब यहां आई वा आर का multiplication क्या आने वाला है आई वा आर का जो multiplication यहाँ पे मिलेगा वो मिलेगा कितना मैं लिखता हूँ 38 I क्या आएगा 38 I अब यह 38 I past you हुआ कि negative होगा यह आपको सोचना है बहुत simple incident आप 38 I negative निकलेगा तो minus 38 I होगा clear अब आगे देखें यहाँ past you निकल ले हो तो यह होगा past you 200 is equal to 0 close loop के लिए जो change आप potential होगा changes आप potential होगा इना close loop it must be 0 open branch के लिए नहीं 0 होता but close loop के लिए 0 होता है ज़रा देखें यह होगा कितना minus 38 I यह होगा कितना plus 190 is 0 यहाँ से आया 190 is equal to 38 I यहाँ से cancel होगा I is equal to 190 अपन 38 यह हैगा 19 तेंजा 190 अपन 2 यहाँ से कितना आया I is equal to 5 ampere correct अब अगर मालो के वियल नहीं आता आप क्या करोगे आप तो एक काम क्या होता है नंबर आप बैटरी replace by single battery नंबर आप cell replace by single cell मतलब बहुत सारे cell को replace करिए एक single cell में बहुत सारे resistance लगे हैं तो उनको replace करिए single resistance में जरा देखी अगर मैं इसको simple तरीके से करता है क्या करता साधार तरीके से साधार तरीका क्या इसका है इसका यह है कि देखे यहां पर यहां पर दो cell लगे हुए है ठीक है दो cell लगे हुए है अब यह दोनों cell में जो effective होगा यह effective होगा clear है तो इसका मतलब यह 200 है और यह 10 है अब देखे मैं एक सीज़ आपको clear कर दूं बैटरी की अपनी क्या चाहत होती है कि बैटरी की चाहत यह होती है मैं लिखता हूं यहां पर देखे बैटरी की क्या चाहत है बैटरी की चाहत है कि बैटरी के यह cell के अंदर बैटरी की के लिजे बैटरी के चाहत हो आर सेल की तो क्या होता है जो करेंट होता है बाहर होता है प्लस से माइनस क्या होता है प्लस से माइनस प्लस से माइनस चलता है यह बाहर की बात है अंदर क्या होगा अंदर क्या होगा अंदर होगा माइनस से प्लस बाहर क्या होता है प्लस से माइनस और अंदर क्या होता है अंदर होता है माइनस से प्लस यह बैटरी की चाहत है जिरह देखिए यह सिल्खी बाहर की बात हो रही तो यहां से करेंट निकलना चाहता है यहां से करेंट निकलना चाहता है करेंट धर आना चाहता है और इसका करेंट इधर जाना चा ठीक है, दोनों में से कौन एफेक्टिव है, 200, ठीक है, तो 200-10 कर देंगे, तो कितना आएगा, 200-10, कब करोगे, आप देखिए, अगर इसका ये प्लस होता और इसका ये मानस होता, तो आइड हो जाते है, क्लियर है, बैटरी कब आइड होती है, बैटरी आइड ऐसे होती है, दो मानस मानस हो गए, तो इसका मतलब दोनों बैटरी क्या होंगी, दोनों बैटरीयों को सब्ट्रेक्ट होना पड़ेगा, E1 मानस E2 होगा, या फिर E2 मानस E1 होगा, यहाँ क्या होगा, यहाँ E1 प्लस E2 होगा, मतलब अगर एक सिलका प्लस, दूसरे का मानस, अगले का मा मतलब 1st चल का माइनस, दोसरी का प्लस, फिर ऐसा ही process चलता रहेगा, मतलब माइनस, प्लस, माइनस, प्लस, ब्लस, चलेगा, तो add होगे, यहाँ दर देखी, यह प्लस है, यह प्लस है, डफिनेटली क्या होने वाला है, same terminal हो गये, अब इसमें से यह वाला 200 है, और यह 10 है, तो को मानस होना पड़ेगा एक वायर हो जाता और यहां कितना हो जाता 190 डारेक्शन हमको इफेक्टिव के लेनी है तो इसमें 10 कम कर देते तो यह आ जाता 190 बोल्ट आ जाता रिजिस्टेंस के वाल एक ही लगा है तो यह कितना हो जाता यह हो जाता 38 ओम यहां से करें निकलती आई वही जाती इसमें वही इसमें आती तो यहां से करें निकलते तो क्या निकलते आई इस उकल टू वी बाई आर होता तो वी की वल्यू कितनी है 190 आर कितना है 38 यहां से दे सकते हो आप इसको नोट कर लीजिए अब स्टुटेंट मैं दोसरा कोशन लेता हूँ जिससे आपको ये कांसिप्ट और क्लियर हूँ तो क्या करना होता है कि बैटरी में देखना होता है कौन सी एफेक्ट्व है एफेक्ट्व बैटरी को देखना है तो एक बैटरी मैं बताता हूँ कैसे कैसे रिजिस्ट्स को आप कूस्ट्न देखी है अगर सरक्ट में चैर्ट्स लगे हूँ तब आप क्या करोगे तो उसको दोनों तरीके से कर सकते हो आप साधान तरीके से जनरल बेतचर भी होता है तो से कर यह 20 volt हो गया और यह हो गया 10 volt clear यहां भी लगाया मने resistance यहां भी लगा दिया और एक resistance मैं यहां भी लगाद्यता हूं इसके पहले मैंने address लगा थाँ है दिखे तीन ने लगा जिता हूं ठीक है इसका मैं करता हूं तु करता हूं टू ओम इस करता ओकर एं। त्री ओम इस करता हूं फाइफ ओम ग्रोगे अब मैँ पूछा है में फाइंड फान्ट अफंड लुका कर Tipp तो क्या करना है अगर value of current चाहिए तो देखना क्या होता है कि दोनों में से एक effective cell ले लिजी साधान तरीका तो यह इसका है साधान जो तरीका है साधान तरीका वो क्या होता कि जितने भी cell लगे है उनको एक cell में convert करिए तो दोनों cell में देखिए इसका positive है इसके positive से इसका मदब effective यह है तो 10-20-10 करोगे तो क्या आएगा एक cell आपने लगा दिया या 10 और direction कहों से होगी जो effective होगा इसकी direction यह है तो यहाँ से current निकली हमने माल लिया I निकली कितने resistance है 2 ohm, 3 ohm, 5 ohm कितने होगे, 20 आपने कहीं लगा दिया 10 ohm लगा दिया यह 10 ohm आ गया अब I निकालना है तो I is equal to V by R होता है तो V कितना आ गया, 10 यहाँ से 10, कितना 1 ampere answer आना है अब मुझे ज़रा certify कराना है KVL से, क्या 1 ampere instrument answer आता है देखी यहाँ पर simple way में क्या करिए आप पहले तो close loop लेना है एक direction आप current आप so कर दीजिए तो यहाँ इन दोनों में effective ESL है तो यहाँ से current निकलेगी plus minus यहाँ से current गई जितनी current यहाँ से निकलेगी उतनी current यहाँ से entry मारेगी clear हुआ अच्छा यह आगे पहुँची यहाँ भी I current जा रहा यहाँ भी current आई जा रहा यहाँ भी current आई आ रहा और यहाँ भी current आई आ रहा clear आप naming करिए A, B, C, D हो गया loop decide करिए यह decide हो गया loop कैसा हो गया clockwise लिख दिया अंकल जी आ गया आप दिखिए by using kvl okay in close loop close loop के आने वाला student जा देखिए आप यहाँ पे close loop use करोगे देखिए close loop यहाँ पे आएगा यह A, B, C, D, A A, B, C, D, A close loop आ गया आप देखिए close loop में क्या होता है मैंने क्या बहुला कहीं से start कर दीज़ यहाँ से करिए तो current धर जा रही इसका मदलब यह टर्मिनल पास्ट्यू यह हो गया negative clear फिर दर गए तो यह पास्ट्यू यह negative इधर आए यह पास्ट्यू यह negative हो गया मैंने क्या बोला अगर negative से निकले तो घटेगा पास्ट्यू से निकले तो बढ़ेगा पहले तो आई वा आर मल्टिप्लाई करिए कितना आया 2i यहां कितना आएगा 3i इधर से निकले तो यह कितना आएगा 5i यह 5i है यह 3i है और यह 2i है correct देखे यहां से मैं चल लाँ निकल के से रहू negative से तो minus 2i चल के negative से निकल लाँ तो minus 10 आगे निकल लाँ negative से minus 3i इधर आते आते यहां पहुचा negative से निकल लाँ minus 5i clear इस से निकल लाँ past उसे तो 20 is equal to 0 मैंने बोला है for a close loop changes आप potential must be 0 कितना होगा जार देखे 2i 3i 5i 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 10 minus 10i 10 minus का है 20 plus 10 is equal to 0 तो यहां से कितना आगया 10 is equal to 10i तो यहां i की value आ कितनी आ गई 10 by 10 is equal to 1 ampere आप देख पा रहे हो यह method में इस method में कोई differences नहीं है क्या करना था आपको सिर्फ दोनों cell को single cell में convert करना number of resistance replace by single resistance और कोई जादो तो नहीं कर रहा हूँ simple तरीके से मैं आपको समझा पा रहा हूँ ऐसे problems को आप easy way में tackle कर सकते हो हो सकता है student यहां पर 1,2,3 resistance है एक resistance मैं और लगा देता है यहां पर कहीं ठीक है यहां लगा देता तो problem और बन जाती ठीक है ok students जिसको आप note कर लीजिए आप मैं देखी क्या करता हूँ इसी question को इसी question को थोड़ा सा change कर देता हूँ इस question में मैं यहां पर एक resistance और involve कर देता हूँ यहां पर मैंने resistance और involve कर दिया यहां पर मैंने कर दिया यहां पर मैं 2 ohm और कर देता हूँ कितना हो गया तो ओमोर में इंवाल कर दिया अज़र्दिक ही अगर मैं वह और इन्वार कर देता तो यह कररेंट ऐसे ही आ好了 इसमें जा रही होती तो यहowner Rolleio cosa मायनस आपज़해 ब्लास मांनी सोता यहां से टो आई और हो जातो हो जाता तो जरकों अपलाई कर यह कहीँ से यह यहां सोगी करी कोई दिक्कट नहींài भी से सीस्टार्ट करें मैंने सर्क्ल बनाया भी से बैसे लिता हूं तो तो minus 10 आएगा, यहां गए आगे तो minus 3 आई होगा, यहां चलेंगे तो minus 2y होगा, इधर से आए, minus 5 आई होगा, यहांसे plus 20 होगा, आगे पहुँचे, यहांसे कितना minus 2y, is equal to 0 देख पारे student simple way मैंने सिर्फ kvl apply कर दिया है देखे क्या value आ गए यहां से यहां से आपको मिलेगा देखे 2y 3y 5 5 5 5 10 और यह हो गया 2 12 यह 12y minus का और यह 10 minus का plus 20 यह 10 is equal to 0 यहां से कितना है 12y is equal to हो गया 10 यहां से i is equal to आया 10 upon 12 यह हो गया 5 by 6 तो यह 5 by 6 यहां से current आ जाता है तो आप देख पा रहे हो circuit में cell लगे हो जितने उनको single cell में convert करिए resistance जितने लगे हैं उनको single resistance में convert करिए फिर आप formula i is equal to v upon r लगाईए या kvr लगाईए simple तरीके में आपको incident answer आ जाता है इसको आप note कर लिजी इसके बाद students हम बात करेंगे next question की अब हम लेते हैं next question student देखें next question क्या होगा थोड़ा सा मैं change करता हूँ अगर मैं circuit ऐसा बना दूँ देखें ये लिया मैंने 500 ठीके और यहां मैंने apply कर दिया resistance आप यहां एक galvanometer लगा दिया और इस galvanometer के सामने यहां पर लगाया मैंने 2 बोल्ट का कोई battery या cell लगा दिया और इसको connect कर दिया language मैंने ये लिखी if galvanometer ये question मर फोर्थ हो जाएगा second third को convert कर दिया 4 if galvanometer galvanometer meter source zero deflection क्या source करता है zero deflection zero deflection then find the value of register value of r आपको इसकी value find करनी है इसका मतलब क्या हुआ अगर ये zero deflection सो करेगा तो क्या meaning क्या निकली many student इसकी ये निकल के आती है यहाँ पे 12 है और यहाँ मैं 12 यहाँ मैं 12 दे रहा हूँ यह 12 बोल्ट हो गया ठीक है आप क्या करना है दोनों effective कौन है यह effective हो गया यहाँ से current निकली यहाँ current गई आई यहाँ से उते होए current यहाँ पहुँची zero deflection का मतलब क्या हुआ zero deflection का होने का सिर्फ एक मतलब है कि इसमें कोई current नहीं जा रही current जाने का क्या मतलब होता है देखे zero deflection का मतलब क्या होता है कि अगर इसका potential 2 volt यहाँ है तो 2 volt यहाँ भी है देखे 2 volt का मतलब क्या हुआ अगर इसका ये 0 पे है ये 2 पे है ये 0 पे है प्लस 2 पे है ये 0 पे है तो ये 0 ये 0 clear हुआ ये 0 आ गया और ये 2 पे है प्लस 2 पे ये प्लस 2 पे ये कितना हुआ प्लस 2 पे मतलब ये हुआ इन दोनों का potential same हो गया तभी तो कोई deflection नहीं आया कोई deflection है मतलब यह हुआ कि जो current धर से जा रहे थी वो इधर गई आई और वही पास हो गई इसमें मतलब यहाँ पर कोई current नहीं गई इसमें कोई current नहीं गई सारी के सारी current इधर आई और वही current फिर इधर पास हो गई सिर्फ 0 deflection का मेनिग इतना है अब आपको R कैसे find करना है ज़रा देखिए यहाँ पर क्या होगा R इधर आ रहा है तो यह होगा I R होगा current इधर से आ रहा है तो यह plus होगा और यह minus होगा clear हो गया अब आपको लेना है loop अब loop आप कैसे ले लो ऐसे ले लो या ऐसे ले लो जो आपका करें ठीक है आप एक ही तरफ लूप लगाई लगा दिया यह लूप हो गया first यह लूप हो गया second तो क्या naming कर दीजिए A B C D E F क्या हो गया F अगर कहीं potential लिखा होता है इसा क्या meaning होता है अगर ऐसे लिखा है दो bold दो bold का मतलब क्या होता है यह 0 पहो गया यह प्लस 2 पहो गया यह तो meaning है कि मतलब इस terminal का potential इसके comparison में ज़्यादा है कितना? मानस 2 ज़्यादा है सिर्फ इतनी से meaning आती है अब देखे ज़रे kvL लगा करके आप इसको बहुत easy कर सकते हो लगाई यह kvL using kvL in first loop using kvL in first loop first loop क्या है a b a b c f a जहां से शुरू करोगे वहीं पर लोडना है a से शुरू किया तो a पर in हो गया ज़रा kvL लगाई यह देखे यहां से चलना शुरू किया मैंने इसको बना दिया यहां से प्लस किया तो प्लस से निकले आप प्लस से निकले कितना 12 तो यहां हो गया 12 आगे गए करें धर जा रहे तो यह प्लस होगा यह मैनस होगा इन दोनों का i वा r मल्टिप्लाई करेंगे तो 500 r होगा sorry 500 i होगा clear तो यहां से क्या आएगा आप निकल लेगा 500 i कि प्लस आएगा तो मैनस से निकल लेओ तो मैनस 500 i आगया इधर आओ गए तो यह पास ट्वेज उकल टू 500 i प्लस आई आगया equation first start गए अब जरा second में apply करें using kvn in second loop second loop second loop क्या है आपके पास c d e f c यह हो गया second loop अब इस second loop में apply करो गई तो देखेंगे क्या मिलने वाला है देखें यहां से student आपको क्या मिले गया यहां गए इधर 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 गए यह प्लस था यह माइनस था तो नेगे टू माइनस टू इधर वापस आए अब इधर गए तो यह प्लस से निकल ले हो तो प्लस i r is equal to 0 अभी क्या हो गया i r की value आपको मिल गए 2 ठीक है equation 2 using first using first यहां i r की value रख दीजी क्या हैगा 12 is equal to आ गया 500 i plus 2 यहां से क्या हुआ 10 is equal to 500 i तो i की value आ गई 10 अपान 500 यहां से आया 1 अपान 50 ampere clear हो गया i की value निकल आई r निकालना है using second using second using equation second यहां देखिए i की value कितनी हो गई i r is equal to 2 है 2 i की value है 1 upon 50 यहां पे आया r is equal to 2 तो r की value आगे कितनी 100 ohm इस तरह से student आप देख पा रहे हो KVL की help से इस typical circuit को आपने easy way में solve कर दिया इसको आप note कर लिजी इसके बाद हम लोगे हम लोग लेंगे next question जिससे आपका concept और clear हो student question number five question number five में student यह है यह आपके पास cell हो गया और यहां पर मैंने resistance लगा दिया और यहां पर resistance लगाया connect कर लिया वन ओम कर लिया और यहां पर भी 3 ohm दे दिया मैंने यहां पर 9 ohm की बल्टी लगा दिया मैंने 9 ohm और यह हो गया 6 ohm यहां पर इभी मैं एक resistance अड़ कर देता हूं यह हो गया 2 ohm यह 1 2 और यह हो गया 3 ohm 3 ohm अब आपको करना क्या है find करनी है current in one ohm क्या करना है current in one ohm चलिए find करना है आपको find current in one ohm वन ओम में current student क्या आने वाली है जरह देखी पहले तो आप क्या करिए पहले current divide करिए current का डिवाडेशन करोगे आप तो यहां से current निकालनी क्योंकि आप देख पा रहे हो जो 9 bold का cell है और जो 6 bold का cell है दोनों में effective कौन है इन दोनों में effective यह है क्या हो गया यह effective हो गया है और यह कम effective है तो यहां से आपने current निकालना शुरू किया यहां से current निकाल इस जगे पे तो यहाँ पे हो गया I1 और इधर करेंट हो गया I2 clear हो गया तो यही करेंट I2 इधर आएगी यहाँ करेंट यह माइनस है यह प्लस है यहाँ पे करेंट आएगा कितना यहाँ करेंट जारा I2 यहाँ पे जब पहुंचेगा दिखिया I1 मिल गया इधर से यहाँ से i2 मिल गया तो इधर जाएगा i2 इस तरह से ये करेंट आपने एक्कुली डिवाइड कर दिया अब इस्टुइंट क्या करना है आपको आपको लेने हैं लूप तो कोई दो लूप डिसाइड कर लेजिए आप एंटि क्लाक्वाइज लेजिए आपसे एजी वे में हो जाएगा चलिए आपका कर लिजे ले लिजे कैसा एंक लाइज ठीक है यह हो गया फस्थ लूप यह हो गया शूप किसे में कुछ अपनाई करें ही चली लेना हो मैं यूधिंग के इन using kvl in first loop first loop लेने वालों मैं first loop क्या है जरे देखें naming कर दीजे a b c d e f clear हो गया यहां से मैं शुरू कर दा हूँ यहां से यहां शुरू कर रहा हूँ तो क्या आएगा b c f a b clear clear यह मैंने लूप ले लिया इस लूप मैं इधर से चलूँगा देखें current जा रहे है तो यह अला प्लस होगा यह माइनस होगा आई वा आर का multiply करोगे तो आएगा 2i clear यहां i1 आ रहा है तो यह आएगा कितना श्रिफ i1 आएगा यह प्लस रहेगा यह माइनस रहेगा इधर से ओके आ रहा है यह प्लस है यह माइनस है यहां पर कितना आने वाला है जारा देखी श्रिफ यह लूप लिए है इस लूप में जारा देखे यहां से मैं चलना हूँ तो नेगेटिव निकलना हूँ कितना है आपके पास आई तो यहां गया 2i clear यहां पर आया तो यहां i1 है 1 से मल्टिप्लाई किया तो श्रिफ i1 आ गया लेकिन माइनस में निकलना हूँ तो नेगेटिव आए घटेगा फिर वापस इधर गया तो यहां कितना आ रहा माइनस 3i clear हो गया माइनस 3i यहां कितना प्लस से निकलोंगा यह माइनस है यह प्लस है प्लस 9 बोल्ट is equal to 0 आप देख पार हो यहां से यहां पर यह आई बन था कितना था यह आई बन था तो यह हो गया माइनस 5 उधर ले जाओंगा मैं i-5i plus i1 is equal to 9 एक्वेशन फस्ट आ गई आप देखें जो यहां i है i है वो क्या है i is the sum of i1 plus i2 यह आपको याद रखना है i is the sum of i1 plus i2 तो i जो i यहां से दिया जा रहा देखें i की value यह आ गई तो i की value हम change कर सकते है i1 plus i2 में देखें 5 i1 plus i2 plus i1 is equal to 9 यहां से कितना आएगा जाके यह हो गया जाके 5 i1 plus 5 i2 plus i1 is equal to 9 यहां सो जाए कितना यहां सो जाए कितना यहां सेक्ड़फिश्ण प्लस 5 i2 is equal to यह जाएगा 9 एक्वेश्ण फरस्ट इसको इस्ट्टिन नोट कर लीजी आप हम लोग निकालते हैं 2nd equation, 2nd equation के लिए क्या करोगे आप, 2nd loop लोगे, 2nd loop में क्या आने वाला जर देखिए, 2nd loop, 2nd loop क्या होगा, C, D, E, F, और हो जाएगा, C, यह 2nd loop आएगा, अब जाए 2nd loop के लिए देखिए, कहां से मिलेगा, यहां negative से निकलोगे, वो प्लस से निकलोगे, तो प्लस 6, आगे आए, यह हो गया कितना, माइनस 3I2, 3I2, इधर गये, तो यह आएगा, I1 के मिलेगा, प्लस, I1 हो गया, is equal to 0, तो यहां से आप देख पा रहे हूँ, कितना आगे जाकि, यह आगया, यहां से, I1 माइनस का, प्लस 3I2, is equal to 6 आगया, 6 रोग दिया मैंने, यह उठा के दोनों धर ले गये, यह question number second आगय, अब देखे, इन दोनों में किसको मैं easy solve कर सकता हूँ, देखे, I1 के साथ इसको 6 से multiply कर दीजे, कितना आएगा, minus 6I1, प्लस, यह आएगा, 18I2, is equal to 36, ओकी, तो यहां पी multiply करोगे आप, तो आपको student क्या मिल जाएगा है, देखे, यह आगया 36, अब यहां देखे, यह कितना दिया हुआ है, यह दिया हुआ है, 6I1, प्लस, 5I2, is equal to 9, यह question आपके पास आ गए थी, 3rd, और मैं यहां लिए देता हूँ, 3rd plus 1st, यह, 3rd plus 1st कर दिया, तो इन दोनों को add हो गया, यहां से cancel हो जाएगा यह, यह तो चलते बने, कतम, यहां कितना हो गया, यह हो गया 18, यह हो गया 23, 23I2, और यहां से कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा 45, clear, तो यहां से I2 की value आ गई, 45 by 23, लेकिन आपको क्या चाहिए, आपको तो current चाहिए 1 में, मतलब मुझे क्या आईवन चाहिए, तो I1 के लिए क्या करता था मैं, जरा देखी, I1 के लिए मैं I2 equal कर देता, क्या कर देता, I2 equal कर देता, जरा देखी, यह मैं नोड कर लेता हूं, इसको हड़ा देता हूं, यह आपके पास है, और यह है आपके पास, मुझे I2 equal करना है, तो जरा देखी, य और यह कितना है यह आपके पास minus i1 है plus 3 i2 है is equal to 6 है ऐसा क्या कर दूँ कि i1 निकल आए मुझे i2 हटाना है i1 निकल आए तो i2 हटाना है तो उसको का करिए इसको 3 से multiply करिए इसको 5 से multiply करिए तो 3 से multiply करो कितना आएगा 18 i1 प्लस 15 i2 is equal to 27 इसको करोगे इसको करो कितना आएगा 15 i1 प्लस 15 i2 नहीं यह हो गया 5 i1 और यह हो गया 30 ज़र देखी मुझे चाहिए i2 क्या चाहिए मुझे i2 हटाना है तो i2 हटाने मतलब यह माइनस कर दीजी इससे कोई मतलब यह cancel हो गया यहां कितना आ गया यह आया 13 i1 और इदर से कितना आया इसमें कम करोगे तो माइनस 3 आ जाएगा तो i1 की value आपको मिल गई माइनस 3 आपान 13 एंपियर तो आप देख पा रहे हो कि यहां जो डारेक्शन है डारेक्शन कैसी है इसकी आईवन डिरेक्शन नीचे है कैसी आईवन की डिरेक्शन नेगेटिव आ रहा है इसका मतलब जो लिया गया है वो नहीं होगा जो डिरेक्शन लिया गया है वो होगा नहीं i1 की direction कैसी होने चाहिए ये होने चाहिए इधर की तरफ कैसी होने चाहिए इधर की तरफ तो i1 की direction upward होगी downward नहीं होगी ये जो current i plus i1 का जो sum होगा वो i2 के equal आ जाएगा जब हम इसको solve करेंगे तो हमारी भी requirement student ये थी कि मुझे बताना था कि i1 की value क्या होगी तो i1 की value मैंने निकाल दी आप देख पा रहे हो minus में आ रहा minus ये बताता है कि जो direction हमने supposed की थी वो गलत है direction नीचे नहीं होगी direction कहा होगी उपर होगी आप इसको note कर लेजे इसके बाद हम लेते हैं next problem okay students तो इस question में circuit आपके पास बना हुआ है इस circuit में i1, i2 और i3 निकाल ला है आपको बहुत simple सा question हो जाता है आप यहाँ पे loop decide कर लेजे आप loop decide करोगी जैसा आपको समझ में है anti-clockwise या clockwise ठीक है तो आप क्या कर पा रहे हो दिखे पहले आपने current direction शुरू कर दिया है यहाँ पे already दिया हुआ है figure में ठीक है आप decide कर लिजिए एक यह हो गया loop first और दूसरा loop हो गया second तो मैं क्या कर रहा हूँ first loop में ले रहा हूँ first loop का मतलब गया a first loop a b यह हो गया e यह हो गया f और यह हो गया a first loop in first loop a, b, e, f, a देखे यहाँ से चली यहाँ से निकलोगे आप निकलोगे किस से current इधर जा रहा है इसका मतलब a plus यह हो गया minus इधर current जा रहा a plus, a minus यहाँ current जा रहा तो a plus, a minus ठीक है घटेगा बढ़ेगा देखे यहाँ से चलना शुरू हूँ आपका a से, b, p गए इधर गए minus 27 clear हुआ अब देखे यहाँ पर क्या हो गया minus से निकलना है तो current और resistance का multiplication करिए 6 i2 लेकिन minus लेना है 6 i2 यहाँ पहुँचे इधर गए तो i1 जा रहा है इसमें जा रहा है तो यह minus का 2 i1 हो जाएगा क्यों? क्योंकि resistance और current का multiplication करिए और sin वो लेना है जिसते निकलना है यह हो गया यहाँ plus 24 is equal to 0 equation क्या आगए देखे जा रसा यह minus में है यह minus में उधर जाएगा और 24 इसमें जाएएगे तो minus 3 आ जाएगा तो minus 3 is equal to हो गया 2 i1 plus 6 i2 equation फर्स्ट आ गई आप ज़रा देखे second loop में देखे second loop second loop क्या है? second loop student आपके पास आ जाता है second loop आपके पास इस्टुटन क्या मिलता है? B C D E और B यह second loop है देखे यहाँ से चलना सुरू हुआ इधर गए तो यहाँ पे 4 ohm है current है i3 तो 4 i3 होगा but it is minus क्यों minus से निकल ले हो? यहाँ गए इधर देखे इधर आपको जाना है तो current इसमें i2 है और यह 6 है तो 6 i2 तो होगा but यह minus होगा कि plus क्योंकि जाना है loop में इधर आपको ऐसे जा रहो current की direction नहीं देखनी है आपको loop की direction देखनी है loop की direction में plus से निकल ले हो तो यह होगा plus यहाँ देखे यहाँ plus से निकल ले हो तो plus 27 is equal to 0 अब यह कितना हो गया आपके पास? यह हो गया यहाँ से उधर ले जाएंगे तो 4i3 plus 6i2 is equal to 27 यह उधर जाएगा तो plus हो जाएगा देखे 4i3 है यह 6i2 उधर जाएगा तो यह हो जाएगा minus इतना है आपके पास यह होगा equation 2 बट यहाँ देखे जो i1 है i1 है क्या है? i1 is the sum of i2 plus i3 तो i3 की value क्या नहीं का सकती है? यह at point b at point b होगा यहाँ पर आप rule लगा पा रहे हो जिसको बोलते हो आप junction rule मतलब sum of entering current is equal to outgoing current तो i1 आ रहे है i2 और i3 जा रहे है तो i1 is equal to i2 plus i3 हो गया तो यहाँ से i3 की value आप e.g.v में निका सकते हो तो आपको i3 कितना मिल गया? i1 minus i2 आ गया तो यह value आप यहाँ put कर सकते हो तो put करोगे तो क्या देखोगे? 4 से multiply करिए यह गा 4 i1 minus 4 i2 minus 6 i2 is equal to 27 तो यह हो गया 4 i1 minus 10 i2 is equal to 27 equation 2 हो गए आप ज़राद देखे यहाँ पर 2 i1 है यहाँ पर इसको gap कर देजे इसको multiply कर लिजे कितने से? इसको कर लिजे 10 से इसको कर लिजे 6 से तो i2 की value gap हो जाएगी i1 निकल आएगा देखे ज़राशा multiply करोगे कितना आने वाला है? यहाँ पर आ जाएगा यह 20 i1 plus 60 i2 is equal to minus 30 इसमें multiply कर लिजे 6 से देखे 24 i1 minus 60 i2 और इसमें जब multiply करोगे तो यह आजाएगा 6 7 42 42 2 आया 4 आया 6 चुड़ा 12 12 और 4 16 162 हो गया student तो आप इतना easy way में calculation कर पा रहे हो अब आप देखोगे तो क्या आएगा यहाँ से यह cancel out हो जाएगे यह हो जाएगे इतना 20 20 40 और 44 हो गया यहाँ से 44 i1 निकल आया यहाँ से कितना 30 कम हो जाएगा 132 आ जाएगा यहाँ से i1 की value आपको मिल गई 132 अपान 44 इसको out चोटा कर सकते थे यह कितना आ जाएगा देखे 66 अपान 22 यह हो गया 6 यह हो गया 2 यहाँ से i1 की value आपको 3 ampere मिल जाती है अब i1 की value 3 ampere आ गई किसी में रख करके आप i2 निकाल सकती हूँ जड़ा देखी for i2 for i2 using first using first first में क्या करोगे minus 3 is equal to 2 i1 2 into करोगे 2 into 3 plus 6 i2 यहाँ कितना है यहाँ 6 6 दल लोगे minus 9 हो गया यहाँ पे 6 i2 यहाँ से आप लेख सकते थे i2 is equal to minus 9 by 6 तो जाएगा minus 3 by 2 minus 1.5 ampere आजाएगा तो आप यहाँ से i2 भी निकाल पा रहे हो अब i2 minus आगया इसका मतलब यह direction ऐसी नहीं होनी चाहिए इसकी direction अंदर होनी चाहिए ठीक है एक बात अब ज़रा i3 निकालोगे तो क्या आएगा i3 निकालना है तो i3 की value क्या होगी i3 की square to होगा i1 minus i2 i1 कितना आपके पास आया देखे दरा i1 i1 आया था 3 और i2 कितना आया यह आगया 1.5 यह आगया 1.5 देखो नेगेटिव क्यों बताता है direction को क्या बताता है direction को तो इसका मैंदब i1 3 mp eire आया है 3 mp eire आया कितना 3 mp eire आया इधर से कितना आ रहा 1.5 mp eire ठीक है तो यह हो गया कितना 1.5 mp eire यहां रहेगा minus यह minus की value आयो रहे धी minus minus होगेा ठीक है यह भी आ रहा है और यह भी आ जाएगा तो यह हो जाएगा 3A, यह हो जाएगा 1.5A, कितना I3 की value हो जाएगी? 4.5A, तो आप देख पा रहे हो, कि I3 की जो जाने वाली value है, वो कितनी हो जाएगी? 4.5A, तो यहां से 3A आ रहा है, यहां से आ रहा है 1.5, तो यह हमारा answer सही हो जाएगा, इस तरह से student आप इसको note कर लिजे, आपका यह answer आ गया, अब हम student discuss करेंगे, next question की, आप ज़रा देखिए, इस question को देखिए, इस question में क्या हुआ? कि circuit बना दिया गया, और circuit के विहाब पर क्या बोला जा रहा है? कि आपको current find करनी है, in each branch, ठीक है? each branch में current find करनी है, ज़रा देखिए, तो आप loop ले लिजी, यह हो गया first loop, यह हो गया second loop, यह हो गया third loop, तो first, second, और third loop, तो आपको i की value निकालनी है, यहाँ i divide हो गये दो पार्ट में, तो आपको i2 निकालना है, ठीक है, i2 इधर गया, sorry, i2 इधर गया, i1 इधर गया, तो i1 आपको चाहिए और i2 चाहिए, यहाँ पर i2 divide हो गया i3 और i4 में, तो आपको i3 चाहिए और i4 चाहिए, यह current चाहिए, तो आप क्या करिए, first, second, third loop है, में, इन में से आप ले लिजे, first miss, mess first, first miss क्या बोलता है, देखिए जरसा, इस miss की बात कर रहा हूँ में, यहाँ से निकलूँगा, plus से निकलना हो, तो 2 बोल्ट प्लस का होगा, इधर आ रहा हो, इधर देखिए, यहाँ पर minus से निकलना हो, तो इसका मतलब minus 2 होगा, फिर में इधर जाऊंगा, इधर जाऊंगा और plus terminal से निकलूँगा, plus से निकलना है, मुझे ir plus लेना है, i और r, i4, plus लेना है, i4 into 1, is equal to 0 लेना है, clear हो गया, तो यहाँ से क्या यह दो 0 हो गया, तो i4 की value exactly 0 आपको मिल गई, अब मुझे लेना है, miss second, miss second लेना है, second miss ज़रा देखे, यह है, आप यहाँ से start करिए, यहाँ से student start जब करोगे, यहाँ से आओगे, देखे, यहाँ पर क्या होगा, i और r multiply करोगे, negatives निकलोगे, तो यह हो जाएगा, i4 into 1, लेकिन यह आएगा क्या, minus, यहाँ से क्या होगा, minus आ रहा है, जड़ा उपर जाएगे, तो i1 है, into 1 है, वो प्लस से निकलेंगे, तो प्लस आएगा, i1 into 1, यहाँ देखी, प्लस से निकलोगे आप, plus 2 is equal to 0, तो यह हो पा रहा है यहाँ पिस्ट, देख पा रहे हैं आप, तो यह minus 2 plus 2 cancel हो गया, ठीक है, i4 की वेलू अलड़ी 0 थी, तो यह 0 आया, minus 2, plus i1 आया, plus 2 is equal to 0 यहाँ से minus 2, plus 2 cancel हो रहे है, i1 की वेलू आपको मिल गई 0, तो आपको i1 मिल गया और i4 मिल गया, जरह देखी, आप मैं बात करता हूँ, mess number, third miss की, third miss, अब यह mess third है, mess third मिल जरह देखी, आप यहाँ से चलेंगे, इधर आ रहे हैं, तो यहाँ पे i और r का product होगा, लेकिन ले अब क्या है, i1 into 1 और negative, यहाँ देखिए, negative निकल ले हो, तो minus 2, उपर गए, यहाँ i और r लेना है, यह current उपर जा रहे है, तो यह plus होगा, यह minus होगा, i और r, 1 into i, 1 into i, बट यह लेना है negative, क्योंकि यह plus था, यह minus था, यहाँ पहुँचे, minus और plus, plus से निकल ले हो, तो plus का 2 होगा, is equal to 0, अब देखिए, minus i1 होगा था, i1 की value 0 थी, तो 0, minus 2, यहाँ i है, i आ गया, plus 2 is equal to 0, यह देखोगे, 2, 2 cancel होगया, i1 की value again 0 आ गय, i की value 0 आ गय, अब आपको student यहाँ मालूम है, देखिए, आपको i4 मिल गया, i1 मिल गया, i मिल गया, तो देखिए, यह जो i2 था, i2 वेलू जो थी, i2 divide हो रही थे, क्या, जो i2 है वो divide हो रही है, i3 plus i4 में, clear, तो देखिए, और जो i था, वो divide हो रहा था, i2 plus i1 में, clear हो गया, तो i1 की value 0 है, और i की value 0 है, देखिए, i की value 0 है, i2 नहीं मालूम, i1 की value 0 है, तो यहाँ से क्या आ रहा, आपको देख पा रहे हो कि i2 की value भी 0 आ गए जरा यहां देखिए आप यहां से देखो गए तो देखे i2 की value 0 हो गई 0 i3 की value नहीं मालूम मुझे प्लस i4 0 है तो आपको क्या मिल गया यहां से यहां से मिल गया i3 की value 0 यह question student 2017 का i8 j का है okay question बहुत simple है इसको आप note कर लीजी इसके बाद हम लेते हैं next question yes students इस question में आपको current find करनी है i1 i2 i3 तो मैंने पहले भी बोला है आपको current की direction में पहले आप plus minus लगा लिजी जिससे easy हो जाए जैसे यह plus यह minus होगा और इस direction में current जा रही तो plus minus होगा और current यहां जा रही है इसका मतब यह plus यह minus होगा इदर करेंट जा रहे तो यह प्लस यह माइनस होगा और सारा हो गया आप क्या करना है आप लूपक डिसाइड करेए यह आपके पास फर्स लूप यह आपके पास सेकेंड लूप और यह थर्ड लूप कि डिर्क्षन डिशायड करनी है कुछ मी लिलिजिए आप इस भी लाख वाइस डिलिजिए तो आप क्या करोगी in first right in first left first met SP service है क्या आपके पास यह僅 ए B a b c और यह हो गया in a b c मैं जले लेआ खाई दयख कि i was ar cabbage संग निगेटिव यहां पुझाई आहरे जा रहे होगा नेगेटिव नेगेटिव होगा तो आप यहां नेगेटिव लगा दोगी यह कर दोगी फिर्ट क्या आज़ेख देखजी इधर जाना है आपको i1 के साथ 1 का multiply करिए negative होगा तो मतलब i1 आ जाएगा इसको 1 लिख सकते हो आगे क्या आएगा यहां से देखी plus 10 होगा is equal to 0 हो गया यहां से क्या करने वाले हो minus अंदर जाएगा तो यह हो गया minus 4i2 minus 2i2 minus 2i3 minus i1 plus 10 is equal to 0 इसको आप ले सकते देखिए यह हो गया 6i2 उधर जाएगा तो यह हो गया i1 plus 6i2 यह हो गया plus 2i3 यह equation हो जाएगी आपके पास first अब देखिए student क्या आने वाली है अब आप equation second बनाईए कैसे बनाएगी देखिए अब आप second miss लिजे in second miss second miss आपके पास क्या है second miss यह है a c d यह आपके पास a हो गया देखिए यहां से क्या आने वाला है इधर जाओगे तो minus 10 होगा minus 10 यूज किया फिर इधर जाना है तो i1 का i1 होगा और into 1 होगा product past 2 होगा clear इन दोनों का multiplication प्लस होगा इधर आओगे तो देखिए गा plus से निकल ले हो 2 से multiply करिए इसको plus रहेगा 2 से multiply रहेगा i1 minus i2 minus i3 इधर जाओगे इधर जाओगे plus से निकलोगे 4 से multiply कर लो इस current को यह इस current को current यह जाए इधर ही रहेए तो क्या आएगा 4 प्लस कर रहेगा i फ़ले मैं 4 से multiply कर दे रहा हूँ 4 i1 minus 4 i2 clear यह 4 बाहर कर लीजे कोई दिक्कत नहीं 4 से multiply कर लो यहां ऐसा लिए सकते थे i1 minus i2 इस उकल टू 0 हो जाएगा क्योंकि यह वाला इससे multiply करो यहां पहुंच जाएगे आप देखी ज़रा सा multiply करिए minus 10 होगा plus i है यह i काउन से था i1 था यह i1 लिखो गया i1 आएगा plus 2 i1 होगा minus 2 i2 होगा minus 2 i3 होगा plus 4 i1 होगा minus 4 i2 इसको 2 0 जाएगा देखिए i1 की value plus i1 i1 कितना यह i1 यह i1 यह होगा 7 i1 यह होगा यह होगा i2 जाएगे minus 6 i2 minus 6 i2 minus 2 i3 is equal to 10 यह equation आपके पास 2 होगा ओके अब ज़रा देखिए 3rd miss लगाई है इन 3rd miss इन 3rd miss आप 3rd miss की बात करोगे तो क्या आएगा आप ज़रा देखिए 3rd में क्या आएगा 3rd है आपके पास b e b c b apply करिए minus 5 होगा इधर आए इधर जाओगे minus से निकलोगे 2 से multiply करिए minus रहेगा i1 minus i2 minus i3 रहेगा ok students आप ज़रा देखिए अब आप 2 से multiply करोगे कहाँ पर 2 से multiply करिए i2 plus i3 रहेगा और 0 हो जाएगा multiply करिए minus 5 उथर भीच दीजी तो यहाँ कितना आएगा minus 2 i1 plus 2 i2 plus नई minus यह हो गया plus 2 i3 plus 2 i2 plus 2 i3 is equal to यह हो गया 5 उथर चला गया जाए दिखिए minus 2 i1 है आपके पास i2 i2 मिलके हो गया 4 i2 plus यह हो गया 6 i3 is equal to 5 आगया equation आगी third okay students तो आपको equation first second third मिल गई अब ज़रा ध्यान से देखिए कि first or second में क्या कहानी चल लए ज़रा first or second में मैं देख लेता हूँ कितना space है yes student मैं आपको बता सकता हूँ देखिए first or second अगर मैं first or second को add कर लूँ first plus second को add कर लूँ 20 हो गया यहां से क्या आ जाएगा i1 की value आ जाएगी 20 upon 8 यह आ जाएगा 5 by 2 यह आ जाएगा 2.5 या तो आप 5 by 2 ampere लिख दो या इसको 2.5 ampere लिख दो बहुत हर correct i1 निकल आया अब ज़रा देखिए अब i1 के साथ i3 का ज़र देखिए क्या होगा i1 and i3 i1 और i3 ज़र देखिए i1 में यहां i1 है यहां minus 2 i1 है clear तो इसको 2 से multiply कर दें तो i1 को हम multiply कर देते हैं 2 से और इसको कर देते हैं add ठीक है तो हमने क्या किया यह हो गया by first and third तो हमने one में multiply किया 2 का प्लस कर दिया third के साथ add करेंगे दिखिए रहा क्या होगा यहां वाला यह हो जाएगा 2 i1 यह हो जाएगा 12 i2 यह हो जाएगा 4 i3 4 i3 यहां 4 i3 sorry यहां पर कितना आपके पास आ रहा था यहां पर देखिए यह मैंने गलत लिख दिया है यह 2 i3 2 i3 यह 4 i3 होगा तो ठीक है फर्स में multiply करेंगे 2 से क्या आएगा 2 i1 आएगा प्लस 12 i2 आएगा प्लस 4 i3 आएगा इस इकल टू आएगा 20 अब i3 इसमें दिखिए क्या है i3 आपके पास कितना था minus 2 i1 प्लस 4 i2 और यह था प्लस 4 i3 is equal to है आके पास 5 अब हम क्या करते हैं इसको minus कर देते minus करेंगे तो क्या होगा यह minus होगा तो cancel हो जाएगा यह minus होगा इसको अठा देंगे यहाँ प्लस प्लस 8 i2 इस उकल टू यह हो गया यहां से आये कितना यह आजाएगा तो इस तरह से आपने एक्विशन एक आप्टेइन कर ली मैं इस तो रब कर देता हूं देखिए इस एक्विशन की मेरे पास जरूत नहीं है अब आप यहां पर देखोगे तो आईवन की वेलू इस तो आपको मालूम है आईवन की वेलू आप निकाल चुके हो अलेडी आईवन की वेलू 5 बाई 2 आई तो 4 इन्टू 5 बाई 2 प्लस 8 आई 2 इस उकल टू हो गया 15 यहां देखोगे 2 से 2 कैंसिल होगे 10 आया 10 धल ले जाओगे तो 8 आई 2 इस उकल टू आ आएगा 5 आई 2 की वेलू आ गई 5 बाई 8 यह इतना एंसर इंस्ट्रेंट आपको आई 2 की वेलू मिल गए अब आई 1 आई 2 मालूम है किसी वी क्योशन मा रख देते हैं हम ले लेते हैं 1st equation को स्कूलाब कर देते हैं अब कर लेते हैं 1st equation using 1st using 1st करते हैं 1st में आई 1 की वेलू कितनी है आई 1 की वेलू मिले पास आई थी 5 बाई 2 ठीक है प्लस 6 6 आया इंटो 5 बाई 8 आ गया है 8 5 बाई 8 प्लस 2 बाई 3 इस उकल टू 10 आ गया हमने क्या किया 2 आई 3 रोक लिया और सब कूधर कर देता हूं है 10 माइनस 5 बाई 2 और यह हो जाएगा इसको force इसको 8 से multiply करेंगे 80 हो जाएगा इसको करेंगे force से 20 माइनस 30 तो देख रहें आप कितना यहां से आजाएगा यह आपके पास आजाएगा 50 50 गया 30 30 30 बाई 8 तो यह आगया 2 आई 3 तो यहां से i3 की वेलू जो आएगी वो आजाएगी 30 बाई 16 इसको cancel करेंग तो 15 बाई 8 यह स्ट्रेंट इस तरह से answer इसका मेल जाता है आई होप स्ट्रेंट आपको एक conception में आया होगा कि के वियल क्या होता है के विल का sign connection क्या होता है कैसे हम plus minus लेते हैं